Hello friends, welcome to Affairs Cloud Learn to Lead. This is Ashu and today we will discuss very important current affairs of 25th of September. आज हम बहुत ही important current affair discuss करने वाले हैं 25 September के, और आप यहाँ पे देख सकते हो दो फोटो रिव्यूज़, और आज हम चार से पांच बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। तो बिल्कुल एंड तक जो है वो वीडियो को आप देखोगे, और साथ ही साथ उससे पहले मैं एक दो चीज़ें आपके साथ डिस्कस करूंगा जो कि रिलेटेड हैं अफेयर्स क्लाउड पीडीएफ सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड। आप हमारी अफेयर्स क्लाउड की पीडीएफ जो कि डेली Current Affairs के बेसिस पे है, वीकली पीडीएफ आपको मिलेगी, इसमें वीकली टेस्ट मिलेगा, मंथली पीडीएफ जो है वो आपको मिलेगी। और मंथली पीडीएफ में दो तीन चीज़ें बहुत ही अच्छी, जैसे आपको जो फर्स्ट ही काइंड है कि बैंकिंग फाइनेंस और इकॉनमी पीडीएफ आपको मिलेगी, जो कि आईबीपीएस या बैंकिंग एग्जाम की जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। और एक है आपके पास Current Affairs पॉकेट पीडीएफ, ये बेसिकली उन बच्चों के लिए है जो Current Affairs को फटाफट रिवाइज करना चाहते हैं पेपर के टाइम पीरियड पे, तो ये भी आपको जो है वो इसी सब्सक्रिप्शन के साथ ही जो है वो मिल रहा है। मतलब आपको इस सब्सक्रिप्शन में सारी चीज़ें जो हैं वो मिल रही हैं, जिसमें डेली, वीकली और मंथली पीडीएफ्स आपको मिलेंगे। इवन इसमें टेस्ट भी हैं ताकि आप अपने आप को इवेल्युएट भी कर सको। और ये इंग्लिश प्लस हिंदी दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल हैं, और ये बहुत ही मिनिमल प्राइस पे जो है अवेलेबल है। या तो आप हमारी साइट पे विजिट कर सकते हो affairs cloud slash current affair, या फिर इसके नीचे ही डिस्क्रिप्शन लिंक जो है वो दिया हुआ, उससे भी जो है वो आप क्या कर सकते हो, इसको जो है वो सीधा सब्सक्राइब कर सकते हो। और उस मिनिमल कॉस्ट के ऊपर मेरी तरफ से आपको टेन परसेंट डिस्काउंट जो है वो दिया जा रहा है। आप कोड यूज़ कर सकते हो ash10, तो इससे भी जो है वो आप क्या कर सकते हो, इसको यूज़ कर सकते हो। और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं फिर पहले क्वेश्चन से 25 September के Current Affairs. और पहला क्वेश्चन आपके पास, what is a new limit of the state disaster response fund for covid specific infrastructure to help states. इसमें दो चीज़ें समझने वाली हैं, एक तो स्टेट डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड क्या है, और एक कितना जो है वो स्टेट्स को कहा गया है कि आप इतना पैसा जो है वो इस फंड में से खर्च कर सकते हो। तो ये दो चीज़ें इसमें समझेंगे। सबसे पहले state disaster relief fund basically क्या है। स्टेट डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड जो है बेसिकली ये जो हमारा स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट है 2005 का, उसके थ्रू जो है वो इसमें पैसा डाला जाता है। सरकार की तरफ से पैसा दिया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, और उस पैसे को जो है वो स्टेट गवर्नमेंट यूज़ कर सकती है। पहले 35% यूज़ कर सकती थी डिजास्टर के लिए, अब वो कितने परसेंट यूज़ कर सकती है, 50%। खास करके ये उन स्टेट्स के लिए तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं जो कि किसके ऊपर काम कर रही हैं, जो कि कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए बहुत ज़्यादा काम कर रही हैं। प्रधानमंत्री मोदी जी ने अभी मीटिंग की थी उन स्टेट्स के साथ, लाइक छः स्टेट्स हैं वो और यूनियन टेरिटरी है मिला के। एक हमारे पास आंध्र प्रदेश हो गया, महाराष्ट्र, कर्नाटका, पंजाब, तमिलनाडु एंड उत्तर प्रदेश एंड दिल्ली। तो कह दिया गया है कि 35% की बजाय जो है वो आपको आप कितना यूज़ कर सकते हो फंड में से, 50% पैसा यूज़ कर सकते हो। आपने याद रखना है 35% से कितना हो गया, 50%। कई बार क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के डाल देंगे कितने परसेंट इंक्रीज किया गया है, तो आपने याद रखना तब आंसर कितना आएगा, 15% आएगा। तो कोविड रिलेटेड जो डिजास्टर चल रहा है उसमें इतना पैसा जो है वो यूज कर सकते हैं, तो ये बात याद रखोगे। और स्टेट डिजास्टर का याद रखना है, मैं बता चुका हूँ, डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट जो है वो 2005 उसके थ्रू जो है जो फंड जो है वो सर स्टेट गवर्नमेंट क्या कर सकती है, यूज़ कर सकती है। तो ये बेसिकली इसमें इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। और गाइस 300 लाइक्स जो चाहिए, it is very important because ये हमें मोटिवेशन देता है कि हम और तरह के वीडियोस जो हैं वो आपके सामने लेके आएँ, और तरह के कंटेंट जो है वो आपके सामने लेके आएँ। तो ज़्यादा से ज़्यादा जितने आप लाइक्स दोगे तभी जो है वो आपको जो है वो कंटेंट मिलता जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे एसडीआरएफ फंड जो है वो 35% से कितना कर देगा, 50%, और इसको कहते हैं state disaster response fund allocation. अगली न्यूज़ के ऊपर आते हैं दोस्तों। India and which country discussed way to collaborate on the issues of pertaining to infrastructure development and water conservation. दो कंट्रीज की आपस में मीटिंग हुई है, उन्होंने डिस्कशन की है और टाई अप भी किया है कि हमने वाटर कंजर्वेशन के ऊपर काम करना है, पानी को बचा के रखना है। खास करके जो एसडीजी गोल है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 6 नंबर का गोल है, उसमें लिखा हुआ है कि वाटर एंड सैनिटेशन की प्रॉब्लम को क्या करना है, दूर करना है। और गवर्नमेंट का टारगेट भी है जल जीवन मिशन के तहत कि 2024 तक हमने सबको पानी जो है पहुंचाना है, जो रूरल हाउस होल्ड तक है, तो वो जल जीवन मिशन के तहत जो पहुंचाया जाएगा। तो अगर आप देखोगे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है वो 17 गोल्स हैं जिसको 2030 तक पूरा हमने करना है। लेकिन ये टारगेट जो है वो हम एक कंट्री के साथ डिस्कस कर रहे हैं, इंडिया और विच कंट्री, ताकि हम इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कर सकें और वाटर को कंजर्व करके रख सकें, क्योंकि एक प्रॉब्लम है वाटर को कंजर्व करके रखना बहुत ज़रूरी है। 100% वाटर में जो अवेलेबिलिटी है फ्रेश वाटर की वो सिर्फ एक ही परसेंट रह जाती है, क्योंकि 97% तो जो है वो सलाइन वाटर है। क्या है? Saline water. 3% जो है वो आपके पास क्या है, फ्रेश वाटर है। 3% में 2% जो है वो क्या है, सॉलिड स्टेट में, मतलब आप कहोगे ग्लेशियल फॉर्म में। 1% जो है वो आप जो है वो यूज़ कर सकते हो। इसलिए पानी को कंजर्व करना बहुत ज़रूरी है। और ये डिस्कशन किसके साथ हुई है? ये डिस्कशन हुई है यूनाइटेड किंगडम के साथ। तो इसको याद रखना है कि यूनाइटेड किंगडम के साथ हमने वाटर कंजर्वेशन से रिलेटेड जो है वो बात की है और हमने ये श्योरिटी दी है कि दोनों कंट्रीज मिलके जो हैं वो क्या करेंगे, पानी को कंजर्व करेंगे। इवन दोनों के बीच में जो है वो एग्रीमेंट भी साइन हुआ कि किस तरह से हमने पानी को बचाना है। लाइक इधर हमारे पास क्या हो गया, गंगा हो गया, उधर हम कह सकते हैं ब्रिटिश वाटर हो गया। तो किस तरह से हमने इसको जो है वो बचा के रखना है। जैसे उन्होंने ये भी बताया कि इंडिया के अंदर ऑलरेडी जो है तीन मिशन जो है वो इसके ऊपर चल रहे हैं वाटर कंजर्वेशन के। एक जल जीवन मिशन हो गया, एक स्वच्छ भारत हो गया, और एक हम कह सकते हैं कि हमारे पास हो गया that is Namami Gange. तो ये तीन मिशन वाटर से रिलेटेड है। तो यूनाइटेड किंगडम कैपिटल आपको पता ही है लंदन, करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग, और साथ ही साथ प्राइम मिनिस्टर हैं अलेक्जेंडर बोरिस। याद रखोगे अलेक्जेंडर बोरिस, देखा होगा आपने अलेक्जेंडर बोरिस। तो आप देख सकते हो India UK water partnership forum discuss on water conservation. Now अगली न्यूज के ऊपर आते हैं। Where is the headquarter of World Economic Forum. बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है गाइस। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो हेडक्वार्टर है वो बेसिकली कहाँ पे है। अब मैंने ये क्वेश्चन क्यों पूछा, मतलब ये आउट ऑफ बॉक्स नहीं है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का ही पूछा, किसी और ऑर्गेनाइजेशन का नहीं पूछा, क्योंकि रिसेंटली उन्होंने एक आप कह सकते हो सबमिट की है जिसका नाम है सस्टेनेबल डेवलपमेंट इम्पैक्ट समिट 2020, कि क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है ग्लोबल क्लाइमेट के ऊपर। तो उन्होंने ये भी कहा है, इसके अंदर एक टाइटल दिया गया बैनर लगाया गया, realising a great reset for sustainable development, कि किस तरह से सस्टेनेबल डेवलपमेंट के गोल्स को अचीव करते हुए भी हम काफ़ी गलतियां कर रहे हैं और उसमें भी हम टेम्परेचर जो है वो क्या हो रहा है, ग्लोबल टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है। उन्होंने स्पेशल रेफरेंस दिया है इसमें दिल्ली का, कि दिल्ली में अगर ऐसे ही चलता रहा तो बाय द ईयर 2100, जब 2100 के साल में पहुंचेंगे, 2100 में पहुंचेंगे, तो दिल्ली का ऑन एन एवरेज टेम्परेचर जो है वो एक साल में आठ महीने 32 डिग्री सेल्सियस रहेगा। कहने का मतलब है कि जो आजकल ऑन एन एवरेज जो टेम्परेचर दिल्ली का है वो ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे बहुत ही कम है इससे, लेकिन वो कहते हैं कि अगर ऐसे ही हालात रहे तो 2100 तक पहुंचते पहुंचते एक साल में आठ महीनों में टेम्परेचर twenty thirty two degree Celsius जो है वो रहेगा। और साथ में ये भी कहा है कि और भी कंट्रीज़ का जो ग्लोबल टेम्परेचर है ऑन एन एवरेज जो है वो क्या होने वाला है, बढ़ने वाला है। तो इससे पता लग रहा है कि पोल्यूशन का लेवल इंक्रीज हो रहा है, सारी चीज़ें इंक्रीज हो रही हैं, किस तरह से इसको अब कंट्रोल किया जा सकता है। ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो है वो क्या था, समिट था, तो जिसको कहा गया सस्टेनेबल डेवलपमेंट इम्पैक्ट समिट 2020। तो बहुत इंपॉर्टेंट है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। तो हेडक्वार्टर पूछा गया, हेडक्वार्टर कहाँ पे फ्रेंड्स, स्विट्जरलैंड में है। स्विट्जरलैंड में अगर आप देखोगे कहाँ पे है, क्लॉगनी, एग्जैक्ट प्लेस अगर आपको बाय चांस पूछ लें तो याद रखना है Cologny, that is the headquarter of World Economic Forum. और बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट से रिपोर्ट जो है वो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम रिलीज करता है, जिसमें से आप एक दो याद कर सकते हो। जैसे ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट जो है वो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की तरफ से रिलीज की जाती है। सबसे इंपॉर्टेंट जो रिपोर्ट इसकी तरफ से इशू की जाती है वो की जाती है global gender gap report. Global gender gap report ये इनकी तरफ से इशू की जाती है। क्लियर? तो ये याद रखना आपने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का। तो आप देख सकते हो sustainable development impact summit 2020 realising a great reset for sustainable development, और ये 21 से 24 सितंबर के बीच में जो है वो हुई है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, airport authority of India commenced work on airport expansion project in which country. दो तीन दिन से हम लगातार इसी कंट्री के बारे में बात करते आ रहे हैं, तो आप थोड़ा सा आइडिया लगा के देखो कि कौन सी कंट्री जो है वो हो सकती है जो किसी दूसरी कंट्री में एयरपोर्ट एक्सपेंशन के बारे में जो है वो आ, बात होगी। तो आप मुझे बताओ कि कौन सी कंट्री के अंदर जो है वो एयरपोर्ट एक्सपेंशन के बारे में बात हो रही है। ये हो रही है दोस्तों मालदीव्स के अंदर। मालदीव्स के अंदर जो है वो इस बात को किया गया है कि इंडिया जो है, मतलब इंडियन जो एयरपोर्ट अथॉरिटी है वो मालदीव्स के एक एयरपोर्ट को एक्सपैंड करेगी। और इसमें खास बात ये है, ये नदन मालदीव्स का सबसे बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट है। नदन मालदीव्स का सबसे बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है और एयरपोर्ट का नाम का है that is the Hanimaadhoo, H A N I M double A D H double O, that is the Hanimaadhoo airport, international airport in Maldives. तो उसके ऊपर जो है वो एक्सपेंशन काम हो रहा है और इंडियन गवर्नमेंट इसके लिए बहुत पैसा खर्च कर रही है। 800 मिलियन यूएसडी जो है वो खर्च कर रही है, 800 मिलियन यूएसडी। ये एक तरह का लोन लोन है बेसिकली, ग्रांट नहीं है, ये बात आप याद रखोगे। ये लोन है, ग्रांट नहीं है, मतलब ये पैसा क्या करना होगा, किसी तरह से वापस करना होगा। एक तरह से लाइन ऑफ क्रेडिट है जो कि export import bank of India की तरफ से दिया जा रहा है और ये इंडिया अपने आप नहीं कर रहा, ये गवर्नमेंट ऑफ मालदीव्स की रिक्वेस्ट थी, उसके बेस पे ही जो है वो किया जा रहा है। रिसेंटली इंडिया और मालदीव्स के बीच में अभी एक फेरी सर्विस भी स्टार्ट की गई थी, जिसके थ्रू जो है हम कह सकते हैं कि कार्गो टर्मिनल जो है वो बनाया गया था कि आप जो है वो क्या कर सकते हो, सामान को इधर उधर लेके जा सकते हो और एक महीने में दो बार उसको चलाया जाएगा। उधर से हम टूटीकोरिन कोचीन पोर्ट को यूज़ करेंगे, इधर मालदीव पोर्ट माले पोर्ट को क्या करेंगे, यूज़ करेंगे। तो मालदीव्स का बहुत इंपॉर्टेंट आपने याद रखना है। मालदीव की कैपिटल आपको पता ही है, माले है, और करेंसी जो है मालदीवन रुफैया है, रुफैया मैं काफ़ी बार बताता रहता हूँ मालदीव्स का। प्रेसिडेंट है इब्राहिम मोहम्मद सोली, इब्राहिम मोहम्मद सोली। और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का इस बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया हमारे लिए। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन कौन है? अरविंद सिंह, याद रखोगे इसको, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अरविंद सिंह। और हेडक्वार्टर आपको पता ही है न्यू दिल्ली। आप यहाँ पे देख सकते हो, इस एक्सपैंड करना है, इस एयरपोर्ट प्रोजेक्ट को क्या करना है, एक्सपैंड करना है। और नाम मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, that is the Hanimaadhoo international airport, और कहाँ पे, मालदीव्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, which bank launched first of its kind digital facility safe pay for contactless debit card based payment. तो अगर आप इस बैंक की ऐप पे जाओगे तो वहाँ पे आपको एक सेफ पे नाम से जो है वो एक ऑप्शन दिखेगा, उस पर अगर क्लिक करोगे तो आपका डेबिट कार्ड जो है वो उसके ऊपर आ जाएगा। फिर आपने क्या करना है, जो मशीन लगी होगी जहाँ पे आपने शॉपिंग करनी है उसके ऊपर से मोबाइल को वेव करना है ताकि ये कार्ड जो है वो उस पॉइंट ऑफ सेल मशीन को जो है वो दिख जाए, आ, मतलब स्कैन हो जाए। उसके बाद जो है वो आपकी ट्रांजैक्शन जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। तो कोई टच नहीं किया तो कॉन्टैक्टलेस हो गया, इसका मतलब कोविड से आप क्या रहे, सुरक्षित रहे। तो बैंक्स सारे के सारे बहुत कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह से contactless debit card based payment system जो है वो स्टार्ट किया जा सके, और बहुत से बैंक्स ने ऐसा किया भी है। लेकिन ये कौन सा बैंक है जिसने ये सेफ पे नाम से जो है कॉन्टैक्टलेस डेबिट कार्ड जो है वो स्टार्ट किया है? ये बैंक है दोस्तों आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। आपने आ, सुना होगा आईडीएफसी फर्स्ट के बारे में, कब बना है? 2018 में। ये कैपिटल फर्स्ट और आईडीएफसी बैंक को मर्ज करके जो है वो बनाया गया था। तो आईडीएफसी फर्स्ट याद रखोगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सेफ पे नाम से जो है इसको याद रखोगे। और आईडीएफसी फर्स्ट इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका हेडक्वार्टर ज़्यादातर बच्चे न्यू दिल्ली लगाते हैं। आंसर क्या है इसका? मुंबई, महाराष्ट्र। याद रखोगे हेडक्वार्टर कहाँ पे? मुंबई। मैक्सिमम बैंक्स अगर आप देखोगे उसके हेडक्वार्टर्स मुंबई में हैं। और मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है? वो हैं V Vaidyanath, V Vaidyanathan. Remember V Vaidyanath से याद कर सकते हो, otherwise V Vaidyanathan is a full name. देख सकते हो यहाँ पे सेफ पे नाम से आईडीएफ फर्स्ट ने जो है वो इसको क्या किया है, स्टार्ट किया है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, which state won tenth annual A Z award 2020 as people choice winner under the category of social good. मतलब लोगों के लिए आपने उस बिल्डिंग का निर्माण किया है, या आप कह सकते हो कि बहुत ही अच्छा जो है वो बिल्डिंग का निर्माण किया, उसका आर्किटेक्चर बहुत अच्छा है, तो उसके लिए ये अवार्ड दिया जाता है।
और इस ए जेड का मतलब क्या है? ये बेसिकली एक पब्लिशिंग कंपनी है जिसका नाम क्या है? Azure, that is the A Z U R E, Azure. That's why the initials of Azure जो है वो यहाँ पे ले लिए गए, एज्योर। और uh, ये एक आप कह सकते हो मीडिया ब्रांड भी है, पब्लिशिंग एजेंसी है, बहुत ही फेमस है। और ये अवार्ड क्यों दिया जाता है एज्योर अवार्ड? ये आर्किटेक्चर और डिज़ाइन कंपटीशन के बेसिस पे दिया जाता है, जो कि बहुत ही इनोवेटिव आइडिया हो या आप कह सकते हो कि कोई इनोवेटिव डिज़ाइन हो, आर्किटेक्चरल डिज़ाइन हो, तो उसको वर्ल्ड लेवल पे जो है वो क्या दिया जाता है, अवार्ड दिया जाता है। तो ये पीपल चॉइस अवार्ड है और ये कौन सी स्टेट को दिया गया है? उड़ीसा को दिया गया है, उनकी कृषि भवन के लिए। उनका जो कृषि हाउस बना हुआ है, जो आप कह सकते हो कृषि भवन बना हुआ है, वो एक अनोखा आर्किटेक्चर है। उसमें जो उड़ीसा की एक साड़ी है, that is the ikat sari pattern, वो यूज़ किया गया है। मतलब वो अगर दूर से देखोगे तो आपको लगेगा वो साड़ी का ही जो है वो फॉल लगाया गया है उसके ऊपर, तो एकत साड़ी का पैटर्न जो है वो यूज़ किया गया है। उड़ीसा वैसे भी इंपॉर्टेंट है, नवीन पटनायक जी चीफ मिनिस्टर हैं। उड़ीसा में है सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व और उड़ीसा में है Bhitarkanika national park, Ushakothi national park. और उड़ीसा में ही अगर आप देखोगे यहाँ पे सबसे बड़ा dam that is the Hirakud dam, आप कह सकते हो लेंथिएस्ट डैम है हीराकुड डैम। हीराकुड डैम जो है वो कौन सी रिवर के बना हुआ है? महानदी रिवर के ऊपर बना हुआ है। और साथ ही साथ इसमें एक डैम है पैरा सॉरी that port है पारादीप पोर्ट, जिसमें हम एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट करते हैं, इम्पोर्ट ज़्यादा करते हैं पेट्रोकेमिकल्स और फर्टिलाइज़र का। तो देखो कितनी चीज़ें, ऑलिव टर्टल को प्रिवेंट करने के लिए उड़ीसा फेमस है। तो ये इतनी सारी चीज़ें आपने ग्रेस्प करनी है, ये एक दिन में नहीं होंगी। आ, इसको रोज़ करोगे तो ही याद होगा, रोज़ वीडियो देखोगे, पीडीएफ से पढ़ोगे तभी ये चीज़ें जो हैं वो याद होने वाली हैं। तो याद तो वैसे भी मैं कहता नहीं हूँ कि याद करो चीज़ों को, आप इतने ध्यान से पढ़ो उसको कि आपके दिमाग में अपने आप ही छप जाएंगी, मतलब पूरी कंसंट्रेशन से पढ़ो इसको। और आप देख सकते हो ये है वो डिज़ाइन जिसकी मैं बात कर रहा था, ये कृषि भवन, और इनको मिला है एजेड अवार्ड 2020। याद रखोगे इसको, इंपॉर्टेंट है। और कई बार पूछ लेते किसको मिला है, तो उड़ीसा के कृषि भवन को मिला है, जिसको कृषि भवन कहा गया है। नेक्स्ट आते हैं, who became the brand ambassador of Acer India. Brand ambassador Acer India का किसको बनाया गया है? तो बहुत इंपॉर्टेंट हो गया और क्वेश्चन भी बहुत सिंपल है। एसर इंडिया का बनाया गया है सोनू सूद जी को, जो कि आजकल एक सोशल आइकन बन चुके हैं, लोगों की सेवा करने में बहुत ज़्यादा जो है वो इनको सराहाया गया है, बहुत ही अच्छा काम किया है इन्होंने सोनू सूद जी। तो वो एसर इंडिया के जो है वो क्या बना दिए गए, ब्रांड एम्बेसडर बना दिए गए हैं। रिसेंटली सचिन तेंदुलकर जी को पेटीएम फर्स्ट गेम्स का बना दिया गया है, आयुष्मान खुराना को जो है वो बजाज अलायंस का बना दिया गया है, विराट कोहली जी को एजुकेशन कंपनी ग्रेट लर्निंग का जो है वो क्या बना दिया गया, ब्रांड एम्बेसडर। और सचिन तेंदुलकर जी की भी ऐड आपने देख ली होगी, आ चुकी है टीवी के ऊपर, आयुष्मान खुराना की जी भी आ चुकी है, विराट कोहली जी की भी आ चुकी है, सिर्फ सोनू सूद जी की रह गई, अभी अभी बनाए गए हैं तो उनकी भी ऐड आप एक दो दिन में देख लोगे।
तो आप देख सकते हो सोनू सूद जी, एसर इंडिया की तरफ से ये ब्रांड जो मतलब ये एग्रीमेंट जो है वो साइन किया गया है। नेक्स्ट आते हैं, who is appointed as a new managing director of energy efficiency services limited. किसको जो है वो न्यू मैनेजिंग डायरेक्टर बना दिया गया एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड का। ये मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंडर आती है, गवर्नमेंट का पीएसयू है, मतलब आप कह सकते हो पब्लिक सेक्टर यूनिट्स में से एक है। और किसको न्यू मैनेजिंग डायरेक्टर बना दिया गया इसका, उसका नाम है रजत सूद जी। रजत सूद जी को बना दिया गया है एनर्जी एफिशिएंसी सर्विस लिमिटेड का न्यू मैनेजिंग डायरेक्टर। इन्होंने रिप्लेस किया है एस गोपाल जी को, इससे पहले एस गोपाल जी थे, उनको रिप्लेस किया है। वीके यादव जी कौन थे? वीके यादव जी मैंने बताया था रेलवे के सबसे पहले सीईओ हैं, याद रखना है, पहली बार हुआ है कि रेलवे का कोई सीईओ बनाया गया है और वो कौन है? वीके यादव जी। इंजत्ती श्रीनिवास कौन है? इंजत्ती श्रीनिवास जी जो हैं वो इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस अथॉरिटी के चेयरमैन हैं, जो कि गुजरात में बनाया गया था उसको, ताकि इंटरनेशनल एक्सचेंज के अंदर जो है वो कोई भी तरह की प्रॉब्लम ना आए। तो इंजत्ती श्रीनिवास याद रखना है, वीके यादव याद रखना है, ये क्वेश्चन आएगा वीके यादव। जो बच्चे आईबीपीएस की तैयारी कर रहे हैं वो इसको नोट कर लो, लिख लो, याद कर लो, ये क्वेश्चन आएगा। और रजत सूद जी को बनाया गया new managing director of energy efficiency service limited, याद रखोगे आप इसको। यहाँ पे देख सकते हो अपॉइंटेड एज ईईसीएल के मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है। uh, देख सकते हो आप इनकी पिक्चर ताकि आपको याद रह सके। नेक्स्ट आते हैं उदय कोटक जी। उदय कोटक जी का टाइम पीरियड जो है वो एक साल बढ़ा दिया गया है। इनको 2018 में अपॉइंट किया गया था एक साल के लिए, फिर 2019 में जब टाइम खत्म होने वाला था एक साल और बढ़ा दिया, अब 2020 में फिर खत्म होने वाला है, फिर एक साल और बढ़ा दिया। मतलब अब ये जो हैं वो अक्टूबर 2021 तक जो है वो रहेंगे as a chairman of the Kotak. ये मैनेजिंग डायरेक्टर भी हैं कोटक के और साथ ही साथ सीईओ भी हैं कोटक महिंद्रा बैंक के, और साथ ही साथ ये चेयरमैन हैं आईएलएफएस के, that is the infrastructure leasing and financial services. ये कोटक महिंद्रा का ये एक हम कह सकते हैं वर्टिकल चैनल है जिसके थ्रू ये आ, सारी फाइनेंशियल सर्विसेज को देखते हैं। तो infrastructure leasing and financial service का एक साल जो है वो उदय कोटक जी का और बढ़ा दिया गया है। तो आपको उदय कोटक जी के बारे में पता ही है, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सन कोटक बैंक के लिए। Moving to next question and it is from picture. आपने पिक्चर से इस क्वेश्चन को देख लेना है, थोड़ा सा बस नाम याद कर लो, मतलब आपको याद सर रट्टा लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो नाम है इनका मोहम्मद हुसैन रोबल। इनको अपॉइंट किया गया सोमालिया का प्राइम मिनिस्टर, तो इम्पॉर्टेंट हो गया, सोमालिया के प्राइम मिनिस्टर इनको लगाया गया है। और ये जुलाई में जो हमारे पास थे that is Hasan Ali, उनको रिज़ाइन करना पड़ा था, जिसके बाद जो है वो अब नए प्राइम मिनिस्टर आए हैं और उनको अपॉइंट किया गया मोहम्मद हुसैन रोबल। और सोमालिया के बारे में फ्रेंड याद रखना है, सोमालिया के प्रेसिडेंट हैं मोहम्मद अब्दुल्लाही, मोहम्मद अब्दुल्लाही। तो प्राइम मिनिस्टर याद कर लियो, प्रेसिडेंट चाहे रहने दियो, मोहम्मद अब्दुल्लाही। कैपिटल है Mogadishu, M O G U M O G A sorry M O G A D I S, Mogadishu, that is the capital. Currency is the Somali shilling, currency is the Somali shilling. तो this is about the Somalia. Mohamed Hussein Roble is the prime minister of Somalia.
Next question, what is the range of Prithvi two missile. अब इस क्वेश्चन को क्यों पूछा जा रहा है पृथ्वी टू मिसाइल के बारे में ही, पृथ्वी वन या पृथ्वी थ्री के बारे में नहीं पूछा जा रहा, क्योंकि पृथ्वी टू का अभी अभी जो है वो टेस्ट हुआ है। आप कह सकते हो कि इसका डेमो बेसिस पे ट्रायल हुआ है। ये हम हर साल करते हैं वैसे तो, लास्ट ईयर जो है वो नवंबर 2019 में हुआ था, लेकिन इसका परीक्षण जो है वो होता रहता है। जो इसका परीक्षण हुआ है वो चांदीपुर कोस्ट उड़ीसा से हुआ है, ज़्यादातर मिसाइल्स का वहीं पे होता है। और पृथ्वी टू की रेंज बतानी है आपने मुझे। पृथ्वी टू की रेंज है 350 किलोमीटर, 350 किलोमीटर। पृथ्वी वन की जो है वो 150 किलोमीटर तक है। पृथ्वी टू की जो है वो साढ़े तीन सौ किलोमीटर तक है, वैसे 250 है लेकिन एक्सटेंडेबल टू 350। और थ्री की जो रेंज है वो साढ़े तीन सौ है लेकिन वो एक्सटेंडेबल टू 750 किलोमीटर। तो याद रखना है इसको कि कितनी रेंज जो है वो किसकी है। और ये किसने डेवलप किया है? डीआरडीओ ने डेवलप किया है। DRDO stand for Defence Research and Development Organisation. और इसके चेयरमैन कौन है? इसके चेयरमैन है जी सतीश रेड्डी, जी सतीश रेड्डी। और हेडक्वार्टर कहाँ पे? न्यू दिल्ली। डीआरडीओ का हेडक्वार्टर मैक्सिमम लोग बेंगलुरु मार्क करके आते हैं, लेकिन ये गलत है, ये है आंसर न्यू दिल्ली। तो याद रखना है इसको। तो आप यहाँ पे देख सकते हो पृथ्वी वन का है ये फोटो, तो अदरवाइज नहीं, पृथ्वी टू का ही है। तो पृथ्वी टू जो है वो बेसिकली यहाँ पे टेस्टिंग हो रही है उसके चांदीपुर कोस्ट से, तो इसको आप याद रख सकते हो बहुत ही अच्छे तरीके से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है who was the first union minister to die due to COVID nineteen. ये एक अलग तरह का क्वेश्चन है, शायद कोई एग्जामिनर पूछ सकता है यहाँ से, अगर अलग तरीके का क्वेश्चन पूछ लें कि ऐसा पहला कौन से यूनियन मिनिस्टर हैं जिनकी कोरोना के कारण डेथ हुई। आए दिन हम Current Affairs में करते हैं कि बहुत ही फेमस पर्सनैलिटीज़ की कोविड नाइन्टीन के कारण डेथ हुई, तो इस टाइम जो हुई है वो किसी यूनियन मिनिस्टर की हुई है। और मैं आपको हिंट देता हूँ कि वो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं रेलवे के, मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं रेलवे के, स्टेट के हैं मिनिस्टर ऑफ स्टेट रेलवे, मतलब जूनियर रेलवे मिनिस्टर हैं। और वो कौन है? सुरेश अंगदी जी। सुरेश अंगदी जी का जो है वो देहांत हो गया है कोविड नाइन्टीन के कारण। और बाकी भी सब मिनिस्टर हैं लेकिन वो स्टेट लेवल पे हैं, like Chetan Chauhan ji union minister थे, क्रिकेटर थे, उनका देहांत हो गया। चनेश राम रठैया जी यूनियन सॉरी स्टेट के अंदर मिनिस्टर थे छत्तीसगढ़ के अंदर। कमलदानी वरुण जी, इनका भी देहांत हुआ था, यूपी की इनकम्बेंट मिनिस्टर थी। तो सुरेश अंगदी जी जो हैं वो यूनियन मिनिस्टर थे सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर। तो ये एक खास मतलब आप यहाँ पे कह सकते हो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के तौर पे। और कई बार कॉन्स्टिट्यूएंसी पूछ सकते हैं, तो कॉन्स्टिट्यूएंसी याद रखनी है बेलागवी, बेलागवी। तो बेलागवी कहाँ पे है? कर्नाटका में है। बेलागवी कहाँ पे है? कर्नाटका में। तो इनको मिनिस्टर बनाया गया था अभी 2019 में जब चुनाव हुए थे लोकसभा के, तब जो है वो उसके बाद इनकी अब डेथ हो गई और ये मात्र पैंसठ साल की उम्र में इनका देहांत हो गया। तो याद रखोगे, फोटो से आपने शायद काफ़ी बार देखा भी होगा, minister of state railway Suresh Angadi.
नेक्स्ट आते हैं, who become the first women observer to operate from warship. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में इसको मार्क कर लो कि ऐसा पहली बार हुआ है कि दो वुमेन, यहाँ पे मैं बता रहा हूँ आपको, हिंट दे रहा हूँ, दो वुमेन जो हैं उनको लगाया गया है वॉरशिप के ऊपर, वॉरशिप के ऊपर उनको लगाया गया और वो दो वुमेन हैं जिनको लगाया गया है और वो कौन सी हैं? सब ल्यूटिनेंट कुमुदिनी त्यागनी और Tyagi and the this is the sub lieutenant Riti Singh. तो आप याद रखोगे कुमरित, कुमरित करके याद कर सकते हो, इससे याद रहेगा, या त्यागी और सिंह करके याद कर सकते हो, Tyagi and Singh company. Tyagi and Singh जो है वो बेसिकली लगाई गई हैं, पहली वुमेन ऑब्जर्वर हैं जो वॉरशिप को क्या करेंगी, ऑपरेट करेंगी। याद रखोगे आप, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि वुमेन लेवल पे है तो याद तो रखना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, which state launched मुख्यमंत्री ग्राम्य परिवहन अछोनी। जब भी अछोनी वर्ड आ गया, अछोनी से आपने थोड़ा सा याद रखना है ये कौन सी स्टेट की बात होती है, मैक्सिमम चांसेस होते हैं ये बात होती है कौन सी स्टेट की, असम की। तो मुख्यमंत्री ग्राम्य परिवहन अछोनी, तो इसमें दो वर्ड हैं देखो, ग्राम्य मतलब गांव विलेज, परिवहन मत, परिवहन मतलब दैट इज द व्हीकल. तो आ, कुछ व्हीकल देने की बात हो रही है यहाँ पे गांव के लेवल को, ताकि कनेक्टिविटी जो है वो क्या हो सके, इंप्रूव हो सके। तो उसके लिए स्कीम को स्टार्ट किया गया असम की तरफ से। आ, जो हमारे पास उनके चीफ मिनिस्टर हैं सर्बानंदा सोनोवाल जी, उन्होंने इस स्कीम को स्टार्ट किया है। ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ऑफ असम की तरफ से जो है वो इसको स्टार्ट किया गया है। इसके अंदर क्या होगा, हर विलेज के अंदर जो है वो एक बेनिफिशियरी को जो है वो एक लाइट मोटर व्हीकल जो है वो दिया जाएगा। जब लाइट मोटर व्हीकल दिया जाएगा तो उसकी कॉस्ट जो है वो कौन देगा, तो सरकार कहती है, स्टेट गवर्नमेंट कहती है असम की कि 25% कॉस्ट या फिर एक लाख रुपए, जो भी इन दोनों में से मिनिमम होगा वो हम प्रोवाइड करेंगे। बाकी कॉस्ट जो है वो बंदा बॉन करेगा, लेकिन 25% या उसमें से आप कह सकते हो एक लाख रुपए जो भी इसमें से कम होगा वो सरकार क्या करेगी, पे करेगी। और इसको कम से कम जो है वो 26,000 विलेजेस में जो है वो चलाने की हाँ जो है वो योजना सरकार ने बनाई है। इससे क्या होगा, जब वो व्हीकल दिया जाएगा इससे रूरल कनेक्टिविटी इंप्रूव होगी और ख़ास करके मेडिकल इश्यूज जो हैं, मेडिकल इमरजेंसीज जो हैं वो भी जो है वो इसमें कवर अप हो सकती हैं, क्योंकि उस व्हीकल से आप एक जगह से दूसरी जगह पे उस बंदे को ट्रांसफ़र कर सकते हो, क्योंकि विलेज लेवल पे मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर इतना अच्छा नहीं है जिसके कारण जो है उनको शहर में ट्रांसफ़र किया जा सकता है इन व्हीकल्स के थ्रू। और ये किस स्टेट गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया है, असम ने इसको स्टार्ट किया है। याद रखना है दोस्तों, Assam is very important state, exam point of view से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे है दो UNESCO heritage sites. UNESCO sites कौन सी हैं, एक तो काजीरंगा नेशनल पार्क है, एक मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये दोनों यूनेस्को साइट्स हैं। यहाँ पे और भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, लाइक गरम पानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है यहाँ पे। यहाँ पे अगर आप देखोगे बहुत इंपॉर्टेंट डिब्रू सैखोवा, डिब्रू सैखोवा बायोस्फीयर रिजर्व है। यहीं से एक रिवर जाती है ब्रह्मपुत्रा, जो कि एक रिवराइन आइलैंड बनाती है इंडिया का, जिसका नाम क्या है, मजूली आइलैंड और मजौली आइलैंड। याद रखना है, that is the largest riverine island. Largest riverine island है मजौली आइलैंड, ये ब्रह्मपुत्रा रिवर बनाती है मजौली आइलैंड, क्योंकि उसके पास वेस्ट मटेरियल बहुत ज़्यादा होता है तो रास्ते में जब जमा करती है तो क्या बन जाता है, एक मजौली आइलैंड बन जाता है। तो असम को याद रखना है, चीफ मिनिस्टर मैं आपको बता चुका हूँ सर्बानंदा सोनोवाल जी। आप यहाँ पे देख सकते हो सर्बानंदा सोनोवाल जी, और वो स्टार्ट कर रहे हैं स्कीम को, रूरल ट्रांसपोर्टेशन स्कीम इसको कहा जा सकता है, या फिर आप कह सकते हो इस स्कीम को that is the मुख्यमंत्री परिवहन अछोनी स्कीम या मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन अछोनी स्कीम। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, which state government inaugurated two major green projects to be set up in collaboration with European Union countries. तो यूरोपियन यूनियन कंट्रीज के साथ दो ग्रीन प्रोजेक्ट जो है वो स्टार्ट हो रहे हैं। एक तो सोलर पावर प्लांट जो है वो लगाया जा रहा है, एक जो है वो साथ में सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है वो स्टार्ट किया जा रहा है। और जो ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है like waste management sustainable development project, इसके ऊपर 26 करोड़ रुपीस का खर्चा आएगा, जिसमें से कुछ स्टेट गवर्नमेंट देगी और कुछ जो है वो यूरोपियन नेशन कंट्रीज देंगी, खास करके जो डच हैं, नीदरलैंड के हैं, वो जो है वो इसको प्रोवाइड करेंगे। इससे उम्मीद है कि पाँच लाख के आसपास जो है वो जॉब्स क्या होंगी, क्रिएट होंगी। और दूसरा प्रोजेक्ट है जो सोलर पावर प्रोजेक्ट, ये जो है वो मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट में लगाया जा रहा है, ईस्ट मिदनापुर में, और ट्वेल्व हंड्रेड करोड़ रुपीज़ का ये जो है वो क्या है, प्रोजेक्ट है। इसमें से टू हंड्रेड करोड़ रुपीज़ जो है वो वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट की तरफ से दिए जाएंगे, लेकिन मैक्सिमम पैसा यूरोपियन नेशन कंट्रीज की तरफ से दिया जाएगा। और इसमें भी उम्मीद है कि बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जो है वो क्या होगी, जनरेट होगी। और कौन सी स्टेट में हो रहा है, अगर मैं मिदनापुर कह रहा हूँ, ईस्ट मिदनापुर, मतलब कौन सी स्टेट की बात कर रहा हूँ, वेस्ट बंगाल की। और चीफ मिनिस्टर आपको बताइए दीदी जी, मतलब ममता बनर्जी जी, इन्होंने इनॉग्रेट किया इन दोनों प्रोजेक्ट्स को in collaboration with European Union. आपको ये भी आ सकता है कि कौन सी स्टेट ने जो है वो यूरोपियन यूनियन से टाई अप किया है या यूरोपियन यूनियन ने कौन सी स्टेट के साथ टाई अप किया है, इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है। या अगर बंगाल से बिलोंग करते हो वहाँ से क्वेश्चन आ सकता है कि बंगाल ने किस किसके साथ जो है वो टाई अप किया है, तो यूरोपियन यूनियन। हेडक्वार्टर कहाँ पे, ब्रसेल्स, बेल्जियम के अंदर, याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, 24 September 2020 celebrated as the world maritime day. लेकिन आपने इस डेट को याद नहीं रखना, ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये हर साल 24 September को नहीं आता, ये last week of September Thursday को आता है। Last Thursday of the September को सेलिब्रेट किया जाता है वर्ल्ड मैरीटाइम डे। ये इसलिए सेलिब्रेट किया जाता है ताकि लोगों को एहसास हो, लोगों को अवेयरनेस आए इस बारे में कि वर्ल्ड का 80 परसेंट ट्रेड जो है इंटरनेशनल लेवल पे वो शिप्स के थ्रू ही होता है। बहुत ही आप कह सकते हो हैरानी वाली बात है कि सबसे ज़्यादा ट्रेड, सबसे ज़्यादा भी नहीं, even 80 percent of the trade जो है पूरे वर्ल्ड का इंटरनेशनल लेवल पे शिप्स के थ्रू ही किया जाता है, क्योंकि मोस्ट कन्वीनियंट है। सबसे बड़ी बात कि ये चीप है और आप कह सकते हो कि इसमें चीज़ें जो हैं वो बहुत ही आ, आ, जो है एक साथ जो है वो आप ट्रांसफ़र कर सकते हो। इसलिए थीम क्या रखा गया, sustainable shipping for a sustainable planet. तो इसको याद रखोगे वर्ल्ड मैरीटाइम डे, और इसके लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है और वो कौन सी हो जाती है, आईएमओ, क्योंकि मेन ऑर्गेनाइजेशन इंटरनेशनल लेवल पे जो मैरीटाइम एक्टिविटीज़ को देखती है वो कौन सी है? International maritime organisation. मैक्सिमम लोग इसका आंसर गलत लगाते हैं, हेडक्वार्टर पूछते हैं तो जिनेवा लगाते हैं, क्योंकि ये आई से स्टार्ट होता है, ओ पे खत्म होता है। तो याद रखना है, आ, सारी ऑर्गेनाइजेशन आई से स्टार्ट होने वाली, ओ पे खत्म होने वाली जो हेडक्वार्टर जो है वो जिनेवा नहीं होता, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? लंदन। याद रखना है, बहुत बार पूछा जाता है आईएमओ के जो हेडक्वार्टर है वो कौन कहाँ पे है? लंदन में है, तो इसको याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, दो कंपनीज हैं, एक तो पिक्सल स्पेस कंपनी है, ये इंडियन स्पेस कंपनी है, बेसिकली आप कह सकते हो स्पेस टेक स्टार्टअप है, ये एक स्टार्टअप है, बेंगलुरु बेस्ड है। एक है मोमेंटम स्पेस, दोनों ने टाई अप किया है कि हम 2021 में एक मिशन भेजेंगे, मतलब एक सैटेलाइट भेजेंगे to S S O orbit. S S O orbit का मतलब है सन सिंक्रोनस ऑर्बिट जो है वो वहाँ पे एक सैटेलाइट जो है वो भेजा जाएगा। किसकी तरफ से? पिक्सल जो कंपनी है, बेसिकली ये मैं पहले ही बता चुका हूँ, बेंगलुरु बेस्ड कंपनी है, 2019 में इसको जो है वो स्टार्ट किया गया था। और एक मोमेंटस कंपनी है जो कि कैलिफोर्निया के अंदर है, तो दोनों मिलके जो है वो एक सैटेलाइट को क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे। तो ये याद रखना है कि कौन सी कंपनी है इंडियन बेस्ड, अदरवाइज हम इसरो पढ़ते हैं या डीआरडीओ पढ़ते हैं या फिर हम Satish Dhawan space research organisation पढ़ते हैं, लेकिन हमारे लिए अब एक और इंपॉर्टेंट हो गया, दैट इज द पिक्सल, याद रखोगे इसको। तो ये थी हमारे पास इंपॉर्टेंट न्यूज़। मेरे ख्याल से आपको अगर वीडियो अच्छा लगा तो आपका सब्सक्राइब तो बनता है यहाँ पे, तो सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। गाइस 300 लाइक्स मुझे चाहिए चाहिए रोज़ मैं आपको कहता हूँ, लेकिन 300 लाइक्स के बिना हमें मोटिवेशन नहीं मिलती। uh, ये कम से कम मोटिवेशन फैक्टर है जो हमने डिसाइड किया है कि 300 लाइक्स जो है वो मिलने चाहिए, ताकि वीडियोस कंटिन्यू रह सकें और हिंदी में आपको कंटेंट जो है वो मिल सके। और ये अफेयर्स क्लाउड का प्रॉमिस है कि ये आपके करंट अफेयर सेक्शन और जनरल अवेयरनेस सेक्शन को बूस्ट करेगा। और ये मेरा पर्सनली प्रॉमिस है कि अगर एक महीने तक आप वीडियोस को लगातार देखोगे, हमारी पीडीएफ को ध्यान से पढ़ोगे, तो आपका कोई भी करंट अफेयर एग्जाम में गलत नहीं होने वाला। और ये आपके कॉन्फिडेंस को बहुत ही ज़्यादा बूस्ट करेगा और करंट अफेयर सेक्शन में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने देगा। और thank you for watching this video, take care.